मस्ताना मौसम है,
रंगीन नजारा,
धड़कन क्या कहती है,
समझो इशारा,
आज से जाने मन।
dilhai tumhaara.
दोस्तों, आज के इस बेहद ही रोचक वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी म्यूजिकल Romantic Drama फिल्म के बारे में जो फिल्म और इसके गाने आप में से बहुत सारे लोगों को पसंद आए होंगे और ये फिल्म शायद आज भी आप में से बहुत सारे लोगों की फेवरेट फिल्म में से एक होगी।
मुस्कुरा के कहो, दिल लगा के कहो, तुमको हमसे प्यार है।
खूबसूरत लोकेशंस, बेहतरीन गानों और इमोशंस से भरी हुई ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा खास रही, जिसमें हमें एक लव ट्रायंगल के अलावा एक माँ और बेटी के बीच में और दो बहनों के बीच में भी बहुत अच्छी बॉन्डिंग्स देखने के लिए मिली। एक्चुअली बॉलीवुड का वो ऐसा समय था जब लव ट्रायंगल पर तो हर दूसरी फिल्म देखने के लिए मिल रही थी।
Sad.
Very sad.
Very, very sad.
Very, very sad.
कुछ कुछ होता है, हर दिल जो प्यार करेगा, मुझसे दोस्ती करोगी जैसी तमाम ऐसी फिल्में उस समय रिलीज हो रही थीं, जिनमें लव ट्रायंगल और ड्रामा देखने के लिए मिलता है, लेकिन एंड में सब सही हो जाता है। लेकिन कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी स्टोरी भले ही देखी देखी सी लग रही हो, लेकिन ये फिल्में सीधे हमारे दिल को जाकर छू जाती हैं। तो उस समय रिलीज हुई फिल्म dil hai tumhaara भी कुछ ऐसी ही फिल्मों में से एक रही।
लगा लिया मैंने तुमसे प्यार,
और शायद इसको आप में से बहुत सारे लोगों ने उस समय सिनेमा घर में तो नहीं देखा होगा, लेकिन जब ये फिल्म टीवी पर आई तो लोगों ने बहुत ज़्यादा इसको देखा और शायद आपने भी इसको अपने बचपन में कहीं ना कहीं टीवी पर आते देखा ही होगा। 6 सितंबर सन 2002 को ये फिल्म रिलीज हुई थी टिप्स इंडस्ट्रीज के बैनर तले।
बेकरारी में भी कितना मजा है,
कुमार तौरानी और रमेश तौरानी ने फिल्म को प्रोड्यूस किया था। कहानी लिखी थी Rajkumar santoshi और Kundan Shah ने और इस Romantic Drama फिल्म का डायरेक्शन भी Kundan Shah ने किया था। Kundan Shah के बारे में आपको बता दें तो ये वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने सन उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म जाने भी दो यारो बनाई थी। इसके अलावा उन्होंने नुक्कड़ और वागले की दुनिया जैसे टीवी सीरियल को भी डायरेक्ट किया, जिसमें शाहरुख खान ने भी काम किया था। आगे चलकर Kundan Shah ने ही शाहरुख खान के साथ में फिल्म कभी हाँ कभी ना बनाई थी। क्या कहना, हम तो मोहब्बत करेगा और dil hai tumhaara जैसी फिल्में भी Kundan Shah ने ही बनाई हैं। 2014 में Kundan Shah की आखिरी फिल्म आई थी पी से पीएम तक और 2017 में उनकी मृत्यु हो गई है। फिल्म dil hai tumhaara में म्यूजिक दिया था एवरग्रीन म्यूजिक कंपोजर नदीम और श्रवण की जोड़ी ने, और जहां पर इन दोनों ही म्यूजिक कंपोजर्स का नाम जुड़ जाता है वहां पर यह बताने की ज़रूरत नहीं होती है कि फिल्म का म्यूजिक एल्बम कैसा होगा।
दिल की तड़प है ये इंतजार।
उस समय इनके म्यूजिक के ऊपर लोगों को इतना भरोसा था कि अगर किसी ऑडियो कैसेट के ऊपर इन दोनों की फ़ोटो होती थी तो बहुत सारे लोग उस ऑडियो कैसेट के गाने बिना सुने ही उसको खरीद लेते थे। और नदीम श्रवण ने भी लोगों के इस भरोसे को कभी टूटने नहीं दिया और एक से बढ़कर एक म्यूजिक एल्बम्स कंपोज किए।
ओ साहिबा
फिल्म dil hai tumhaara के म्यूजिक एल्बम में टोटल नौ गाने रखे गए थे, जिन गानों को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और इनमें से पाँच से छः गाने तो टॉप टेन सॉन्ग्स की लिस्ट में भी शामिल रहे थे।
ऐसा लग रहा है प्यार हो रहा है।
फिल्म के गाने थे मोहब्बत, दिल का सुकून है, दिल लगा लिया, मैंने तुमसे प्यार करके, ओ साहिबा, छाया है जो दिल पे क्या नशा है, बेताबी का खामोशी का, dil hai tumhaara, चाहे जुबां, कसम खा के कहो और कभी हंसना है कभी रोना है, जीवन सुख दुख का संगम है। 2002 में इन गानों का क्रेज इतना ज़्यादा था कि अपने घर से बाहर आप कहीं भी निकलें तो ये गाने आपको कहीं ना कहीं सुनने के लिए मिल ही जाते थे।
कोई सुन लेगा जरा धीरे धीरे बोल।
उस समय ऑटो में, चाय की दुकानों पर, दर्जी की दुकानों पर और म्यूजिक सेंटर्स पर इसके गानों का बहुत ज़्यादा क्रेज था और उस साल इसके म्यूजिक एल्बम की लगभग 20 लाख से भी ज़्यादा ऑडियो कैसेट से सेल की गई थीं और ये सन 2002 में छठवें नंबर पर सबसे ज़्यादा बिकने वाला म्यूजिक एल्बम साबित हुआ था। इन गानों में बहुत ही मेलोडियस म्यूजिक था और बहुत ही सुकून भरी ज़िंदगी थी और उस समय ज़्यादातर म्यूजिक कंपोजर्स बहुत सारे अच्छे और एक्स्ट्रा गाने भी कंपोज कर लेते थे और कई बार तो ये गाने अच्छे होने के बावजूद भी इनको फिल्म में रखा नहीं जाता था। वहीं आज के टाइम पर यह देखकर बहुत ज़्यादा दुख होता है कि किसी भी फिल्म के म्यूजिक एल्बम का बड़ी मुश्किल से कोई गाना पसंद आता है। बाकी ज़्यादातर गाने तो किसी पंजाबी गाने को ही रीमेक करके या पुराने गाने का रीमेक करके रखे जाते हैं। इन बेहतरीन गानों के लिरिक्स लिखे थे समीर ने और इनमें अपनी आवाज़ें दी थीं कुमार सानू, उदित नारायण, अलका याग्निक, कविता कृष्णमूर्ति, सोनू निगम, शान और तौसीफ अख्तर ने। एक नज़र डालें अगर इसके budget और boxoffice कलेक्शन के ऊपर तो फिल्म का budget रखा गया था लगभग सात करोड़ पच्चीस लाख रुपए और उस समय इंडिया में इसने कलेक्शन किया था लगभग आठ करोड़ अड़सठ लाख रुपए और वर्ल्ड वाइड में लगभग अठारह करोड़ तीन लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और ये उस समय boxoffice पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई थी, जिसको लगभग 235 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया था और ये फिल्म सिनेमा घरों में देखने के लिए लगभग पैंतालीस लाख उन्यासी हजार लोग आए थे। और सन 2002 में boxoffice पर पैसे कमाने के मामले में ये 19वें नंबर पर रही थी। सन 2002 की टॉप फाइव फिल्मों में पहले नंबर पर रही थी देवदास, दूसरे नंबर पर राज, तीसरे नंबर पर कांटे, चौथे नंबर पर आंखें और पांचवें पर हमराज। dil hai tumhaara को imdb पर 5.5 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली हुई है। dil hai tumhaara की कहानी के ऊपर सन 2002 में नहीं, इसके काफ़ी पहले सन उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाने का प्लान किया जा रहा था। एक्चुअली राजकुमार संतोषी ने बहुत पहले ही फिल्म dil hai tumhaara की कहानी लिख ली थी और उस समय उन्होंने इसको सनी देओल, ऋषि कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री, डिम्पल कपाड़िया और माधुरी दीक्षित के साथ बनाने का प्लान किया था। लेकिन उस समय किसी कारण से इसमें ऋषि कपूर काम नहीं कर पा रहे थे तो उनकी जगह पर जैकी श्रॉफ को अप्रोच किया गया। लेकिन जैकी श्रॉफ से भी बात नहीं बनी, तब उस टाइम पर सलमान खान को इसके लिए अप्रोच किया गया और उस समय फिल्म का नाम रखा जाने वाला था दिल भी तेरा हम भी तेरे, जिस नाम से काफ़ी पहले सन 1960 में धर्मेंद्र एक फिल्म बना चुके थे।
उस समय बड़े जोर शोर से इसका अनाउंसमेंट किया गया, इसका मुहूर्त शॉट भी रखा गया, लेकिन ये फिल्म आगे चलकर बन ही नहीं पाई। उस समय कुछ ऐसी खबरें भी सामने आ रही थीं कि इसमें जाने माने डायरेक्टर शेखर कपूर भी एक छोटे से रोल में नजर आएंगे, लेकिन उस समय ये फ्लोर पर जा ही नहीं पाई। और इसके लगभग चार साल बाद सन उन्नीस सौ पंचानवे में एक बार फिर से राजकुमार संतोषी ने इसको स्टार्ट करने की कोशिश की और इस समय राजकुमार संतोषी ने फिल्म के लिए बिल्कुल नई कास्टिंग की और इसका नाम भी बदलकर उन्होंने dil hai tumhaara रखा। उन्नीस सौ पंचानवे का ये साल था और उस टाइम पर राजकुमार संतोषी ने इसके लिए शाहरुख खान, संजय कपूर और ऐश्वर्या राय को अप्रोच किया, लेकिन किस्मत इतनी ज़्यादा ख़राब कि ये फिल्म बनने के पहले ही बंद हो गई। और इसके बाद तो राजकुमार संतोषी ने ये डिसाइड किया कि अब वो इस कहानी के ऊपर फिल्म बनाएंगे ही नहीं और फिल्म dil hai tumhaara की स्क्रिप्ट ठंडे बस्ते में कई सालों तक पड़ी रही। और इसके लगभग चार से पाँच साल बाद जब राजकुमार संतोषी रमेश तौरानी के साथ में the legend of Bhagat Singh बनाने के बारे में प्लान कर रहे थे, तब उस समय उन्होंने रमेश तौरानी से इस स्क्रिप्ट के बारे में डिस्कस किया। और राजकुमार संतोषी के द्वारा लिखी गई ये कहानी जब रमेश तौरानी ने सुनी तो ये उन्हें काफ़ी पसंद आई, लेकिन अब राजकुमार संतोषी का मन इस फिल्म को डायरेक्ट करने का बिल्कुल भी नहीं था। तो रमेश तौरानी ने फिल्म के राइट्स राजकुमार संतोषी से खरीदे और कुंदन शाह को ये स्क्रिप्ट सुनाई और कुंदन शाह को भी फिल्म की ये कहानी काफ़ी पसंद आई और वो इसको डायरेक्ट करने के लिए तैयार भी हो गए। एक्चुअली कुंदन शाह इसके पहले रमेश तौरानी के लिए सन दो हज़ार में फिल्म क्या कहना को डायरेक्ट कर चुके थे, जो फिल्म उस समय एक बहुत ही अलग सब्जेक्ट के ऊपर बनाई गई थी और ये फिल्म उस समय सुपरहिट रही थी। और फिल्म क्या कहना में भी कुंदन शाह ने preity zinta को ही साइन किया था। और फिल्म dil hai tumhaara के भी एक किरदार में कुंदन शाह की पहली पसंद preity zinta ही थी। और जैसे ही preity zinta को इसके लिए अप्रोच किया गया तो preity zinta एक बार फिर से कुंदन शाह के साथ में काम करने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थीं और वो तुरंत इसमें काम करने के लिए तैयार भी हो गईं। इसके अलावा mahima Chaudhary वाले रोल के लिए एक समय तब्बू को अप्रोच किया गया, लेकिन वो किसी कारण से इसमें काम नहीं कर पाई थीं। और बाद में फाइनली इसके लिए mahima Chaudhary को अप्रोच किया गया और वो तुरंत इसमें काम करने के लिए तैयार हो गईं। इसके अलावा इसमें लीड एक्टर के तौर पर arjun rampal को अप्रोच किया गया, जो कि मॉडलिंग से धीरे-धीरे फिल्म लाइन में अपनी जगह बना रहे थे। अपनी बेहतरीन बॉडी और पर्सनालिटी के साथ में arjun rampal ने सन दो हज़ार एक में अपना डेब्यू किया था और वो इसके पहले फिल्म प्यार इश्क और मोहब्बत, मोक्ष, दीवानापन और आंखें जैसी फिल्मों में नजर आ चुके थे। और arjun rampal को भी जैसे ही ये फिल्म ऑफर हुई तो वो तुरंत इसमें काम करने के लिए तैयार हो गए। इसके अलावा इन दोनों ही एक्ट्रेस की मां के तौर पर पहले शर्मिला टैगोर को अप्रोच किया गया था, लेकिन शर्मिला टैगोर उस समय किसी कारण से इसमें काम नहीं कर पाई थीं और बाद में फाइनली इसके लिए रेखा को अप्रोच किया गया। बात करें अगर फिल्म की shooting locations की तो बहुत ही खूबसूरत लोकेशंस हमें इसमें देखने के लिए मिलती हैं। एक्चुअली पहली बार तो इसमें जो हमें पालनपुर दिखाया जाता है और ऐसा मेंशन किया जाता है कि ये हिमाचल प्रदेश में है, तो एक्चुअली उस जगह के ये सारे सीन हिमाचल प्रदेश में नहीं, माउंट आबू राजस्थान में फिल्माए गए हैं। जैसे फिल्म का ये सीन आप देखिए जहां पर arjun rampal एक बस से एक झील के किनारे आकर रुकते हैं।
तो फिल्म के हिसाब से ये दिखाया जाता है कि ये जगह हिमाचल प्रदेश में है और बस के ऊपर भी हमें हिमाचल प्रदेश लिखा हुआ दिखाई देता है, लेकिन एक्चुअली में इस सीन को राजस्थान में माउंट आबू की नक्की झील पर फिल्माया गया है। इसके अलावा इस सीन की अगर बात करें जहां पर preity zinta इस हवेली से रोकर भागती हुई नजर आती हैं, तो इस सीन को गुजरात पालनपुर के बालाराम पैलेस में फिल्माया गया है, जो आज के टाइम पर एक होटल में तब्दील हो चुका है और यहाँ पर और भी बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग हो चुकी है। जैसे आपने शायद अमिताभ बच्चन की फिल्म सूर्यवंशम तो ज़रूर देखी होगी, तो इसमें हमें जो ठाकुर भानु प्रताप सिंह की हवेली दिखाई जाती है उसको यहीं पर फिल्माया गया है। यहाँ पर इन सारे सीन्स को आप मैच करके देख सकते हैं। इसके अलावा फिल्म के और बहुत सारे सीन कमलस्तान स्टूडियो, फिल्माला स्टूडियो, मड आइलैंड और फिल्म के गानों में हमें न्यूजीलैंड की बहुत ही खूबसूरत लोकेशंस देखने के लिए मिलती हैं। फिल्म का एक बेहतरीन गाना दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके आपने ज़रूर सुना होगा। एक्चुअली इस गाने का म्यूजिक काफ़ी हद तक एक पाकिस्तानी गाने से बिल्कुल एज इट इज लिया गया है। ये पाकिस्तानी गाना काफ़ी पॉपुलर गाना है जिसका नाम है bohey bariyan. इन दोनों ही गानों का म्यूजिक बिल्कुल एक जैसा ही लगता है। इतना ही नहीं, बिल्कुल यही सेम म्यूजिक हम तुम्हारे हैं सनम के टाइटल सॉन्ग हम तुम्हारे हैं सनम में भी सुनने के लिए मिलता है। इन तीनों ही गानों का म्यूजिक आप चेक करके देख सकते हैं। इन गानों की लिंक मैं यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसमें preity zinta हमें एक बबली और चुलबुली लड़की के किरदार में नजर आती हैं और उनकी एक्टिंग की काफ़ी तारीफ भी हुई थी, जिसके लिए उस साल preity zinta को बेस्ट एक्ट्रेस के स्क्रीन अवार्ड के लिए नॉमिनेशंस भी मिला था। लेकिन उस समय वो ये अवार्ड जीत नहीं पाई थी। ये अवार्ड ऐश्वर्या राय को उनकी फिल्म देवदास के लिए दिया गया था। तो दोस्तों, ये तो बात हुई फिल्म dil hai tumhaara से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। मुझे ये फिल्म तो ठीक ठाक ही लगी थी, लेकिन इसके गाने मुझे काफ़ी पसंद हैं। आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी थी और अगर आप में से किसी ने इसको उस समय सिनेमा घर में देखा हो तो हमें सिनेमा घर का नाम और शहर का नाम भी ज़रूर बताना। और फिल्म से जुड़ी अगर आपकी कुछ यादें हैं तो वो भी हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो तो इसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में बॉलीवुड फिल्मों से जुड़ी हुई कुछ और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और रोचक बातों के साथ।